हेलो बच्चों, आज हम क्लास फाइव का चैप्टर ट्वेंटी वन पढ़ेंगे, जिसमें जीना एक कला नामक पाठ है। तो सही में बच्चों, इस पाठ में ये बताया गया है कि हमें किस तरह से जीवन जीना चाहिए। ये कुछ समाज सुधारकों के जीवन में घटित घटनाओं से संबंधित है, जिससे हमें प्रेरणा मिलती है कि हमें जीवन किस तरह जीना चाहिए। यूँ तो जीने को हर प्राणी जी रहा है, किंतु जो अपने जीवन का हर पल खुशी से बिताता है तथा आसपास वालों में भी खुशियाँ बांटता है, वही वास्तव में जी रहा है। जीना सचमुच एक कला है। इस कला का धनी खुशबूदार फूल की भांति होता है, सदा सुंदरता, कल्याण व सुगंध फैलाता है। तो हमें भी ऐसी ही ज़िंदगी जीना चाहिए जो हम दूसरों के लिए सुंदरता, कल्याण व सुगंध फैला सकें। प्रसिद्ध समाज सुधार सुधारक राजा राम मोहन राय के बगीचे से प्रतिदिन फूल चोरी हो जाया करते थे। ये कहानी है राजा राम मोहन राय के जीवन से संबंधित। तो यहाँ चित्र में आप देख रहे हैं कि प्रतिदिन फूल चोरी हो जाया करते थे। माली ने बताया कि एक बूढ़ा आकर सुबह सुबह ही सारे फूल तोड़ लेता है। अगले दिन राजा राम मोहन बगीचे में एक पेड़ के पीछे छिप गए। बूढ़े ने आकर अपनी चादर फैलाई और फूल तोड़ने लगा। राजा साहब ने चादर उठाई और दबे पांव भीतर चले गए। उन्होंने उसकी चादर चुरा ली थी। फूल, बूढ़ा फूल तोड़कर चादर पर रखने आया। चादर वहां न पाकर उसे बहुत क्रोध आया। वह पैर पटकता राजा साहब की कोठी में शिकायत करने पहुंच गया। बूढ़े की बात सुनकर राजा साहब शांत स्वर में बोले, लेकिन आप रोज ही सारे फूल क्यों तोड़ लेते हैं? बूढ़ा बोला, मैं फूल भगवान पर चढ़ाता हूँ ताकि वो प्रसन्न हो सकें। राजा साहब ने उसे समझाते हुए कहा कि आ, ऐसा क्यों करते हो, बताओ। और राजा ने उनकी चादर वापस कर दी और कहा कि आपको प्रसन्नता तो हुई ही होगी। राजा साहब ने चादर तो वापस कर दी और इस बूढ़े से पूछा कि क्या तुम अपनी चादर पाकर प्रसन्न हो? तब ये बूढ़ा कहा कि इसमें प्रसन्नता की क्या बात है, यह चादर तो मेरी ही है। तब उन्हें समझाते हुए राजा साहब ने कहा कि तब तुम फूल क्यों तोड़ते हो और भगवान पर क्यों चढ़ाते हो? आखिर ये फूल भी तो भगवान के ही दिए हुए हैं, फिर वो क्यों प्रसन्न होंगे? यह बात सुनते ही वो व्यक्ति बहुत शर्मिंदा हो गया और फिर कभी वहाँ फूल तोड़ने नहीं आया। तो राजा साहब ने इस तरह से उस बूढ़े को जो वो गलती किए जा रहा था उसे इस बहुत सुंदर तरीके से उसकी गलती को रोका और उसे समझाया। तो ये थे राजा राम मोहन राय। उसके बाद हम फिर एक बहुत महान व्यक्ति, हमारे देश के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के जीवन से संबंधित एक घटना का यहाँ पर चर्चा करेंगे, जिसका शीर्षक है अपना काम करने में क्या बुराई।
वो महात्मा गांधी एक बहुत बड़े समाज सुधारक थे और उनके साथ उनके बहुत सारे कार्यकर्ता जो समाज सेवी थे, वो उनके साथ वो घिरे बैठे हुए थे। तभी एक व्यक्ति वहाँ आया और उसने उन्हें महाविद्यालय यानी कॉलेज में वार्षिक समारोह यानी एनुअल कल्चरल प्रोग्राम व प्रीति भोज में आने का निमंत्रण दिया। महात्मा गांधी ने युवक को वचन दिया यानी आश्वासन दिया कि ठीक है, मैं ज़रूर आऊँगा। जिस दिन यह प्रोग्राम होने वाला था कॉलेज में, उस दिन वहाँ वो समय पर पहुँच गए, पर तब तक प्रोग्राम शुरू नहीं हुआ था और सभी छात्र वहाँ पर भीड़ जमाए अपने अपने कामों में जुटे हुए थे। एक तंबू में भोजन बनाने का काम चल रहा था। गांधी जी चुपचाप उस तंबू में चले गए और छात्रों के साथ मिलकर सब्ज़ियाँ कटवाने लगे। मतलब वहाँ जाकर वो सभी के काम में हाथ बटाने बटाने लगे। किसी ने भी उन्हें नहीं पहचाना क्योंकि वो बहुत साधारण तरीके से गए थे, इसलिए किसी को शक नहीं हुआ कि वह वहाँ चीफ गेस्ट के रूप में आए हैं। छात्रों ने सोचा कि महाविद्यालय का ही कोई कर्मचारी मदद कर रहा है। गांधी जी दिन भर सब्ज़ियाँ बनवाना, बर्तन मंजवाना आदि कार्य करते रहे। शाम को जब अतिथि आने शुरू हुए तो उनमें से कुछ लोगों ने गांधी जी को पहचान लिया और ले जाकर मंच पर यानी जो स्टेज बना हुआ था उस पर मुख्य अतिथि यानी चीफ गेस्ट के आसन पर बिठा दिया। अब तो छात्र जो उनके साथ दिन भर काम कर रहे थे, गांधी जी को मंच पर बैठा देखकर बहुत शर्मिंदा हो गए और माफ़ी मांगने लगे। तब बापू हँसते हुए बोले, भला अपना काम करने में क्या बुराई, मैं तो चाहता था कि खाना स्वादिष्ट बने, बस इसलिए चला आया। तो बड़ी ही सरलता से उन्होंने बच्चों को जवाब दिया। यह सुनकर सब हंसने लगे। छात्र समझ गए थे कि गांधी जी सचमुच महान हैं। उनकी महानता उनके कार्यों में दिखाई देती थी बच्चों। और उन्होंने आज छात्रों को एक चीज़ लेकिन सिखा दिया कि अपना काम करने में क्या बुराई। उसके बाद एक और कहानी है जो प्रसिद्ध रूसी कथाकार यानी प्रसिद्ध महान रूसी लेखक टॉल्स्टॉय के जीवन से संबंधित है। ये लेखक जो बहुत महान थे और बहुत फेमस भी थे रूस में, वो एक बार रेलवे स्टेशन पर खड़े रेल की प्रतीक्षा कर रहे थे। तभी सामान से लदी यानी सामानों के साथ एक महिला वहाँ आई और टॉल्स्टॉय को कूली समझ लिया और कूली समझकर सामान उठाने के लिए कहने लगी और कहा कि इसे ट्रेन में रख दो। टॉल्स्टॉय ने अपना कोई परिचय न देते हुए चुपचाप उनका सारा सामान उठाकर ट्रेन में रख दिया। रेल में सामान रखकर अभी जाने ही वाले थे कि महिला बोली, लो अपना किराया, यानी तुमने जो काम किया उसका मेहनताना लो। टॉल्स्टॉय ने मुस्कुराकर रुपए लिए और जेब में रख लिया।
तभी सामने से उनके प्रशंसकों की टोली आई, यानी उनके सामने जो उनके जो प्रशंसक थे, जो लोग उनको चाहते थे, उनके चाहने वाले लोगों की वहाँ भीड़ जुट गई। उन्होंने टॉल्स्टॉय को फूल मालाएँ पहनाने लगे वो लोग। यह देखकर महिला चौंक गई, हैरान हो गई और पूछने लगी कि आखिर ये कौन है, कूली तो नहीं? तब उनको पता चला कि ये महान लेखक टॉल्स्टॉय हैं, जिन्हें वह कूली समझ रही थी। तो इस तरह वो ये जानकर बहुत शर्मिंदा हो गई। महिला को बहुत बुरा लगा। वह आगे बढ़कर टॉल्स्टॉय से बोली, आप मुझे क्षमा कर दीजिए, मुझसे भूल हो गई, आप मेरे रुपए लौटा दीजिए। दो रुपए देकर मैं आपका अपमान नहीं कर सकती। महिला को सिर झुकाए क्षमा मांगते देखकर टॉल्स्टॉय ने हंस कर कहा कि नहीं, वो रुपए मैं नहीं दे सकता, क्योंकि वो मेरी मेहनत की कमाई है, मैं उन्हें कभी नहीं लौटाऊंगा। टॉल्स्टॉय की बात सुनकर सभी के चेहरों पर हंसी की लहर दौड़ गई। तो इस तरह उन्होंने ये बात समझा दी सबको कि मेहनत की कमाई बहुत महत्व रखती है। उसके बाद एक और महान व्यक्ति थे महर्षि दयानंद। उनके जीवन से संबंधित एक घटना की चर्चा हम यहाँ करेंगे, जिसका शीर्षक है बुराई को अच्छाई से जीता। ये उनके इस कहानी का जो उद्देश्य है वो दिखा रहा है। तो ये घटना है, महर्षि दयानंद गंगा के किनारे कुटिया में ठहरे थे। दिन भर भक्तों का तांता लगा रहता था। महर्षि इतने प्रसिद्ध और इतने महान व्यक्ति थे कि वो जहाँ भी जाते थे लोगों की भीड़ उमड़ पड़ती थी और इस वजह से वहाँ भी लोगों का तांता लगा हुआ था। यह देखकर पास की कुटिया में रहने वाला एक साधु उनसे बहुत जलने लगा कि यहाँ कोई भीड़ नहीं, पर वहाँ इस साधु में ऐसी क्या बात है कि वहाँ लोगों का भीड़ जमा हुआ है। और वो जलन से, गुस्से से प्रतिदिन अपशब्द कहने लगा, यानी उनको भला बुरा गालियाँ बकने लगा। दो चार दिन यूं ही बीत गए, वह रोज भला बुरा कहता। फिर महर्षि दयानंद सुबह सुबह उठकर जाते तथा साधु को प्रणाम कर फलों का टोकरा दे आते। वो साधु को बदले में रोज जाते और प्रणाम करते और एक टोकरा फल दे आते। दो चार दिन गालियों का सिलसिला चलता रहा। एक दिन साधु ने सोचा, स्वामी जी को मैं रोज गालियां देता हूँ तथा वह रोज मुझे फल व आदर देते हैं। इसका रहस्य वो नहीं समझ पा रहा था। उसके अंदर ये सवाल उठ रहा था कि ऐसा वो क्यों कर रहे हैं, कहीं वो पागल तो नहीं। अगले दिन जब महर्षि दयानंद आए तो साधु से रहा न गया। वह बोला, महर्षि आप मुझे रोज फल क्यों देते हैं? मैं तो दिन भर आपकी निंदा करता हूँ, भला बुरा कहता हूँ, गालियाँ बकता हूँ, फिर आप मेरे साथ ऐसा व्यवहार कर, क्यों कर रहे हैं? स्वामी जी मुस्कुरा कर बोले, मेरे पास जो है मैं वह दे रहा हूँ।
बस साधु यह सब समझ गया और उसने महर्षि दयानंद के पैर पकड़कर क्षमा मांगी और उनका शिष्य बन गया। तो स्वामी दयानंद जी ने कितनी बड़ी बात कही। उन्होंने कहा कि मेरे पास जो है मैं दे रहा हूँ। इस तरह उन्होंने साधु को उसकी गलती का एहसास दिलाया। उनका कहने का तात्पर्य था कि मेरे पास तुम्हें देने के लिए आदर है, फल है, प्यार है, स्नेह है, वो मैं तुम्हें दे रहा हूँ। मेरे अंदर तुम्हारे लिए कोई ग्लानि, कोई दोष, कोई भेदभाव नहीं है, कोई बुराई नहीं है, पर तुम्हारे अंदर जो है वो तुम मुझे दे रहे हो। यानी तुम्हारे अंदर जो बुरी आदतें हैं, अपशब्द कहने का जो तुम्हारा कला है और तुम्हारे अंदर मेरे प्रति जो जलनशील की भावना है वो तुम मुझे देते हो। तो इस वजह से साधु को अपनी गलती का एहसास हो गया, इसलिए उसने महर्षि दयानंद के पैर पकड़े और उनसे क्षमा मांगी। और वो समझ गए कि ये कितने महान महर्षि हैं, कितने महान व्यक्ति हैं, इसलिए इनके यहाँ लोगों का तांता लग रहा, लगा रहता है, क्योंकि ये सभी लोगों को प्यार, स्नेह और ज्ञान बांटते हैं। और इस वजह से वह व्यक्ति महर्षि दयानंद का शिष्य बन गया। तो इस जो हमने आज इतने सारे समाज सुधारकों और महान व्यक्तियों की जीवनी से कुछ शिक्षा लिए, इससे हमें यही पता चलता है कि हमें अपने स्वभाव के विपरीत कार्य नहीं करना चाहिए तथा अपने सभी कार्य स्वयं करने का प्रयास करना चाहिए। बच्चों, खास करके आप लोगों को इन कहानियों से, इन जो जीवन की इनकी घटनाएं हैं, इनसे यही शिक्षा लेनी चाहिए कि हमें अपना काम स्वयं करना चाहिए और अपने स्वभाव के विपरीत हमें कभी कार्य नहीं करना चाहिए। हम इंसान हैं, हमें सभी लोगों के साथ अच्छा व्यवहार रखना चाहिए, स्नेह करना चाहिए। ऐसा अपशब्द ना बोलें, ऐसी बुरी भाषा ना बोलें कि दूसरों का दिल दुखे। तो ऐसी मीठी वाणी बोलना चाहिए जिससे सभी का स्नेह हमें प्राप्त हो। तो इसी के साथ ये हमारा पाठ यहीं समाप्त हुआ। और साथ में ये जो शब्दार्थ है ये ज़रूर आप करें और अभ्यास प्रश्न भी आप बनाएं अपनी कॉपी पर। तो ये सारा बनाने से क्या होगा कि आपका जो पाठ से संबंधित जितने भी सवाल हैं वो सब हल हो जाएंगे और परीक्षा में आपको इससे सहायता मिलेगी। इसके साथ ही ये पाठ यहीं समाप्त हुआ। धन्यवाद।